असकार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल नासिंग केरल कलब में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं CSSD की यूनिट 7 जिसका नाम है अस्पताल की नीतियों और प्रक्रियाओं का परीचे इंट्रोडेक्शन टू हॉस्पिटल पॉलिसीज और प्रोसीजर्ज देखते हैं हम हमारी कारे सुची पहले हम पढ़ेंगे अस्पताल की पोलीसियों और प्रक्रियाओं का परीचे जो हम स्लाइड नंबर 6 पर पढ़ेंगे दूसरा अस्पताल की नीतियों के उदेश जो हम स्लाइड नंबर 7 पर पढ़ेंगे तीसरा अस्पताल की नीतियों और स्वास्ते संबंदी के उदेश जो हम स्लाइड नंबर 9 पर पढ़ेंगे चोता स्वास्ते देखवाल प्रक्रियां जो हम स्लाइड नमबर 10 पर पढ़ेंगे पाँचवा स्वास्ते संबंदी नीतियां और प्रक्रियां जो हम स्लाइड नमबर 11 पर पढ़ेंगे छटा अस्पदाल की नीतियां और प्रकरियाओं के प्रकार जो हम 12-15 पर पढ़ेंगे साथवा नस्बंदी और गितान कृतन के तरीके जो हमinin 18 पर पढ़ेंगे नववा इस्टरलाइजिंग अभ्यास जो हमievre 2019 पर पढ़ेंगे 12 रोज मर्रा की स्थितियों को काम आने वाले चिकिसा शब्द जो हम स्लाइड नमर 22 से 25 पर पढ़ेंगे 13 चिकिसा उपसर्ग और प्रत्य जो हम स्लाइड नमर 26 से 27 पर पढ़ेंगे 14 चिकिसा मूल शब्द जो हम स्लाइड नमर 28 पर पढ़ेंगे 15 चिकिस संक्षप्ति करण और परियावर्णी सब्द जो हम स्लाइड नंबर 31 से 31 पर पढ़ेंगे 16 लामा लीव अगेंस्ट मेडिकल एडवाइस जो हम स्लाइड नंबर 31 से 33 पर पढ़ेंगे 17 अभ्यास प्रश्ण जो हम स्लाइड नंबर 18 से 16 पर पढ़ेंगे फिर हम देखेंगे अस्पताल पॉलिसियों और प्रक्रियाओं का परीचे जो हम पराशासन की गतिवीदियां प्रात्मीक रीड है जो यह सुनिशित करती है कि एक अस्पताल सुचारू रूप से चल रहा है और यह सुनिशित करने के लिए करमचारियों, रोगयों और आगंत अधर नीति और विबिन अन्य गति वीडियों तक सीमित है मतलब यह कि जो हॉस्पिटल है उसका उसकी गति वीडियों को एक प्राथमिक बैक्बॉन की तरह काम करने के लिए बैक बॉन का काम कौन करती है पॉलिसी और प्रक्रियाओं जो प्रोसीजर्स हो रहे हैं हमारे उनका वो जो है हॉस्पिटल का पैक बॉन की तरह काम करती है अस्पताल में जो भी पेशेंट्स आ रहे हैं या करमचारी है या जो अटेंडर्स है उन्हें कंट्रोल करने का एक सही तरीका है जिसके थू हम हमारे जो हॉस्पिटल के वर्किंग है उसे हम इजीली से ऑन रखते हैं अस्पताल में हमें ये भी help मिलती हैं उसे चलाने में हमें help मिलती है कि हम किस तरीके से कौन सा नियम लगा रहे हैं जैसे यात्रा नियम रेस कोड़निति विस्तर निती यह मतले procedures को related हैं कि जो भी अगर के लिए हम कोई भी प्रोसीजर कर रहे हैं तो उसे स्टैप बाइस टैप करना जो पॉलिसीज हैं उन्हें फोलो करना है मानों संसाधन प्रबंदन विभाग का प्रात्मी करते हुए यह सुनीशित करना है कि करमचारी संगटन की नियमों और विनयमों का पालन कर रहे हैं साथ ही इसका ध्यान रखा जा रहा है जो इस चीज का ध्यान रखते हैं कि जो हमारे होस्पिटल में रूल्स और रेगुलेशन हैं उन्हें सब फोलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं स्टाफ के सदस्य एक अस्पताल के महतोपून घटक है इस लिए यह उनकी भलाई के लिए अशग है साथ ही उनके कोशल सैट में सुधार करना विभाग का प्रात्मिक घ्यान है असपताल के अंदर क्या हो रहा है यह भी हमें चैक करना है यह सुन निशित करने के लिए परिष्य के निड़नों और निधारित करती हैं यह दीगए परिस्तितियों में निड़ने लेने में भी साहिता करता है नीतिया और आम तोर पर स्वीकृत अच्छी तरह से परिभाशित मानधंड अभ्यास के मानकों पर आधारित होती है अभ्यास परशने एक स्वास्ते देखभाल में कौन-कौन सी प्रक्रियाएं होती है एक प्रक्रिया निदिशों का एक लिखिस सैट वह पूरे संगठन में प्रथाओं का मानी करन करते हैं सब्सुरक्षित कारी अभ्यास को बढ़ावा देते हैं और बनाए रखते हैं द उप असपताल की नीतियों और संगठन सवास्ते संबन्दी के उद्देशे असपताल के लिए नीतिया और प्रक्रियाओं मरीज की देखभाल करते समयकरमचारियों को सही कदम उठाने में हेल्प करते हैं उन्हें responsible मनाने में मदद करते हैं पूरी तरीके से संगठन को मानी करन क करनें यह सुनिशित करते हैं कि प्रतेग रोगी जो है समान है और उन्हें समान इसतर की देखवाल देनी चाहिए अस्वताल भरे में माननेकर प्रताओं को मरीज्व को सुरक्षित करते हैं जो उनकी यौट्वरा की प्रोटेक्ट करते हैं स्वास्ते देखवाल निती महत्पूर हैं क्योंकि इदिशा निदिशों इस्तापित करते हैं करने में मदद करते हैं मतलब हमें एक guidance देते हैं जो भी हमारे rules and regulations है जो रोगियों स्वास्ते संगड़नों और हमारी स्वास्ते देखवाल प्रणाली को लाब भी पहुंचाते है प्रोटोकोल होने से मानिय त्यूटिया जो प्रोटोकोल हम follow करते हैं उसमें क्या होता है human error को कम करते हैं और चिकेशकों को निड़ने में भी मदद करते हैं और आसपास के बातवरन को खराब होने से भी रोकते हैं स्वास्ते देखवाल प्रक्रिया एक प्रक्रिया निजिश्चों का एक लिखित प्रोटोकोल होती है यह जो स्वास्ते देखवाल प्रोटोकोल होता है लिखित रूप में return concern के अंदर एक प्रोटोकोल होता है जिसके अंदर कुछ विशेस या अधिनियम या घटना अनुक करता है उन्हें responsible मन बनने में मदद कर रहा है प्रतेक रोगी को समान करवाने में मदद कर रहा है अस्पदाल मर्मे मानने के पथ्धाओं को मरीजों को सुरक्षित रखती है यह कानूनी आशकता है कि व्यक्ति को नीतियों प्रक्रियां और पत्र पर काम करने के सहमत तरीकों क पालन करते हैं कांसल लेने में हमें जब कोई हम पेशन के साथ कोई प्रोसीजर कर रहे हैं और उसको हमें लगता है कि रिस्क है तो हम लोग क्या करते हैं हमारा होस्पिटल के प्रोटोकॉल होते हैं कि हम लोगों को उससे कांसल लेना उससे लिखित में सहमत ही लेनी होती है कि जो पेशन के डिलेटिव्स हैं वो सहमत हैं वे सुरक्षित कारी अभ्यास को बढ़ावा देते हैं और बनाए रखते हैं और उनका पालन करने में विफलता समधित प्रतेक व्यक्ति के स्वास्ति सुरक्षा और कल्यान को जो खिम में डालती है ये एक कानूनी आउशक्ता ह कि एक व्यक्तियों को नीतियां प्रक्रियां के पत्र पर काम करने में सहमत तरीकों का पालन कराना चाहिए किस तरीके से हमें लेना है ये एक लीगली राइट है वे सुरक्षित कारी अभ्यास को बढ़ावा देते हैं और बनाए रखते हैं और उनका पालन करने में मिफलता संबंदी प्रतेग व्यक्ति के स्वास्त सुरक्षा और कल्यान को जोखिम में डालती है स्वास्त देखवाल निती महत्पूर है क्योंकि यह दिशा निदे से स्ताबिट करने में मदद करती है जो रोगियों स्वास्त संगटनों और हमारी तुरूटियों को कम करती है और उन्हें सही केर देने में हेल्प करती है अस्पताल की नीतियां और प्रक्रियाओं के प्रकार किस तरीकी की नीतियां होती है वो हम पढ़ेंगे अस्पताल सामजी प्रणाली का एक हिस्सा है जिसमें नेधानिक सेवाई, चिकिस्सा सेवाई सहायक और उपियोगी सेवाई जिसे की डॉक्टर, नर्स, पेरामेडिकल, प्रशासनी, करमचारियों जिसे लोगों के समू के साथ सब सिस्टम है जो मरीजों को चिकिस्सा करने में मदद करते हैं, एक साथ द्वार करने में मतलब कम, ग्रुप की तरह वर्क करने में हेल्प करते हैं, प्रतिक अस्पताल या स्वाईस्ति सेवा संगटन को कई नीतियां और प्रक्रियां की आवशकता का पालन करना आवशक है, अस्पताल की नीतियां और प्रक्रिय में कई तरह के अभ्यास सामिर होने चाहिए दवा लिखने से लेकर मरीज के रिकोर्ड को समालने तक कि मुलाकात के नियमों तक कि सब कुछ कारिये सम्मलित होते हैं बिशेप्शन स्टाफ से लेकर ओटी स्टाफ गर्सिंग स्टाफ वाड स्टाफ चैस्सड श्राफ यह सबी मिलकर और डॉक्टर सरजन और रिजिदेंश्यल डॉक्टर यह सब लोग मिलकर एक टीम की तरह वर्क करते हैं और मरीज से A से लगाकर Z तक सारे केर का ध्यान रखते हैं और सारे रिकोर्डों का ध्यान रखते हैं इतने सारे अलग-अलग शेत्रों में नीतियों के साथ अस्पतालों के लिए नीतियों और प्रक्रियाओं को अच्छी तरह से विवस्तित और आसानी से खोजा जा सकता है उन्हें अलग-अलग विभागों या भूमिकाओं की अलग-अलग handbook में माटा जाता है जो भी अलग-अलग departments हैं जैसे neurosurgeon, isolation, ICU इनको अलग-अलग departments में बाट कर अलग-अलग तरीके से record बनाय जाता है इन future अगर कोई problem होती है patient को तो उससे जल्दी से हम निकाल सकते हैं उसकी history को और हालांकि कई नीतियां दूसरों से जुड़ी होगी और उन्हें प्रकार आदार पर सामुई करने में मदद भी करती हैं यहां कुछ अलग-अलग प्रकार की नीतियां गदी गई हैं जो हर hospital में होनी चाहिए प्रशाशनिक नीतिया administrative policies जो administrative policies होती हैं वो क्या करती है करमचारियों रोगियों और आगुंतुकों को सही तरीके से नियंतित करने में मदद करती हैं यह एक प्रशाशन को backbone की तरह गाम करती हैं प्रशाशन की गतिवीदियां प्रात्मिक रीड हैं जो यह सुनिशित करती हैं कि एक अस्पताल सुचारू रूप से चल रहा है यह सुनिशित करते हैं कि करमचारी रोगियों और आगुंतुकों को अच्छी तरीके से नियंतित किया जा रहा है संसाधन प्रबंदन नीतिया resources management of policies मानों संसाधन प्रबंदन विबाक का प्रात्मिक करते हैं कि यह सुनिशित करना है कि करमचारी संगटन के नियमों और विनयमों का बालन कर रहे हैं साथ ही इसका ध्यान रखा जा रहा है स्टाफ के सदस्य एक अस्पताल के एक महत्पून घटक है जो humans और resources के members होते हैं वो सभी स्टाफ members के rules and regulation को follow कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं उसका ध्यान रखते हैं उन्हें कोई भी help की जरूरत होती तो उन्हें help करने में मदद करते हैं देखमाल नीतियां और प्रदान करना providing care policies एक अस्पताल का मूल उद्देशे अपने रोगियों की देखमाल करना है कि नीतियां और प्रक्रियां मैनुल का सबसे व्यापक सैट है इस विभाग को निदेशित किया गया है इस तरहे नीतियों पोशन गाइड, रोगी और परिवार की सिक्षा, दुर व्यवार और उप्पेक्षा प्रवेश निर्वाहन, रोगी गॉल बैंक, रोगी अधिकारों और जिम्मेदारियों के साथ कई अन्य विशों के विशों को कवर करती हैं उधारण के लिए प्रतिवीभा की नीतियों भी नोती हैं, जैसे पडियाट्रीशन अलग होता है, फिजीशन अलग होता है, हैल्थ अधुकेटर अलग होता है, और लेब टेक्निशन सब के अलग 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 प्रोटोकोल्स होते हैं और हूँ उसी तरीके से अपने प्रोटोकोल को फॉलो करते हुए काम करते हैं दवा की नीतिया मैडिसेन पॉलिसी मैडिसेन पॉलिसी इसके अंदर क्या होता है कि हॉस्पिटल में जिते भी पेशेंट्स आ रहे हुने कि इस तरीके से medicine provide की जाएगी ये medicine policies का गाम होता है pharmacy का एक अस्पताल में बड़े विभाग में से एक है ये आवशक है कि विभाग ये सुनिशित करने के लिए दिशानरदेश का एक सक्त सैट का पालन कर रहे हैं कोई गलती या दुरगड़ना ना हो अन्यता हो सकती है पर जिस दवा के नमूनों को संभालने से ये महतुपुण है कि करमचारी सक्त नीतियों और प्रक्रियाओं का पालन कर रहा है अभ्यास प्रश्न निम्न लिकित में से अस्पताल की नीतियों और प्रक्रियों कौन कौन सी है अप्रशासनिक नीतियां बस अंसाधन प्रबंदन नीतियां सा देखवाल नीतियां प्रदान करना दा उप्युक्त सभी सही उत्तर है उप्युक्त सभी नस्बंदी और किटानू शोदन नस्बंदी के अधारना नस्बंदी एक ऐसी विधी है जो निश्वल सामगरी में रोग जनक और गेर रोग जनक सुक्ष्म जीवों के वानसपतिक और विजानू रूपों की मद्द मृत्यू सुनिशित करती है सभी वस्तों का निश्वल किय जाना चाहिए या विशेश प्रगार शातीगरस्त शलेश्म जिल्ली के साथ गहाऊ रक्त इंफेक्शन इंजेक्शन के संपक्ष्मे नेदानिक उपकरण पूर्व नस्बंदी उपकरण पूर्व नस्बंदी उपचार का उद्देशिये चिकिस उपकरणों से प्रोटीन वसा आशदिये यांत्रिक सदूशक, रक्त बलगम सहीद को हटाना और जो बात की नस्बंदी और प्रबावशिल्ता और निश्फल उपदों को सुरक्षित उपियोग को सुनिशित करता है पूर्वुनस्बंदी उप्चार के तरीके पूरुनस्बंदी उप्चार मेनौल और मशीन्री करत तरीके से किया जाता है मैनुवल अविधी चरण एक किटानु शोदन के बाद 30 सेकिन के लिए बहते पानी तब तक धोना है जब तक किटानु शोदक किटानु नाशक की गंद पूरी तरी से दूर ना हो जाए चरण दूसरा उतपादक को डिटरजन में भिगोना है 15 मिनिट के लिए चरण तीसरा प्रते गुद पादन को उसी घोल में धोना है जिसमें वे 30 सेकिन के लिए रफ को उप्योग करने करके भिगोया गया है चरण चोता बहते पानी से धोना चरण पांचवा 30 सेकिन के लिए आसुद जल से धोना चरण छटा सुखाने वाले अलमारियों में डिग्रीश NCS के तापमान पर घरम हुआ से सुखाना इस्ट्रलाइजिंग का अभ्यास रोगी को देखवाल में उप्योग के लिए बाँज उत्पादों की डिलेवरी ना केवल नस्बंदी प्रक्रिया की प्रभाव शीलता पर निर्भर करती है बलके डिवाइस के यूनिट डिजाइन परिशोधन डिसेबलिंग और पेकेजिंग पर भी निर्भर करती है इस्टलाइजर को लोड करना निगरानी करना इस्टलाइटी गुणवत्ता और मात्र का उप्योगता लोड सामगरी के लिए चक्रों डिवाइस पुनर संसादन के अन्ये पहलों के लिए स्वास्ते देखबाल करमियों को गुणवत्ता को अधिक आसानी से नियंतित करने के लिए केंद्रिय प्रह संक्रन विभाग में रोगी देखबाल आपूर्ती की अधिगान सफाई किटानु शोधन और नस्बंदी करना चाहिए केंद्रिय प्रह संक्रन का उद्देशे रोगियों को संक्रमन से बचाने के लिए चिकिसा और शेली चिकिसा उपकरनों का व्यवस्तित प्रह संक्रन है जबकि करमचारियों को जोखिम कम करना है और पुने संसाधित की जा रही है वस्तों के लिए मूल मुल्य को सनरक्षित कर प्रभावी दंग से समाध करने में मदद करती है जब हर कोई समस्त है कि शर्थ दवा या प्रक्रियक क्या होती है तो वे अपनी भुमेगां को उसी तरीके से पूरा करने में सक्षम होता है चाहे वे दवा की डिलेवरी या दवा के लिए बिलिंग हो चिकिस्वा शब्दावली व्यक्तिकत जीवन में कैसे मदद कर सकती है चिकिस्वा शब्दावली का अधियन करके आप स्वास्ते अत्याधिक वशिष्ट भाशा में एक प्रवा विक को बदल सकता है चिकिसर शब्दावली का उपयोगिता चिकिसर शब्दावली सभी चिकिस वसी समात करने में अनुमति देती हैं जब हर कोई समझता है कि एक शर्थ दवा या परक्री क्या है तो तदा अनुसार अपनी भूमेकाओं को पूरा करने में सक्षम होते हैं चाहे वे दवा की डिलेवरी हो या किसी दवा की लिए बिलिंग चिकिसन शब्दावली को समझना सभी करमचारियों स्टाव के संचार को परिक्षन पूरी करती है समझ की अनुमति देता है चाहे वे अनुपालन परशिक्षन या संक्रमन येंतरन परशिक्षन है मरीजों और करमचारियों दोनों के लिए एक सुरक्षित वातवरन बनाने में मदद करता है बहतर रोगी सुरक्षा स्वास्त देगमार टीम के सभी संदस्यों के बीज गुनवत्ता संचार गल्टियों की संक्या को कम करने और रोगी को सुरक्षा में सुधार करता है उधारन के लिए यदि कोई चिकिसा प्रक्रियां या पूर्वी स्थित रोगी के लिए पूर्वी चिकिसा इकियास को जानता है तो ये चिकि एक कोमल द्रव से भरी जेब जो आम तोर पर संक्रमन के गानु उत्तकों में बनती है तीवर एक एसी इस्तिती को दर्शाता है जो अचानक शुरू होती है और कभी-कभी घंबीर होती है लेकिन अवधी कम होती है सोम में कैंसर नहीं बायोपसी उत्तक का एक छोटा सा नमून जिसे परीक्षन के लिए लिया गया है जीन हरदे रोग जैसी आवर्ती लगातार इस्तिती को दर्शाता है ब्रंग एक चोट डिफिब्रिलेटर एक चिकिस्जाव करन जो सामानी दिल की धड़कन को बेहाल करने के लिए बिजली के जड़कों का उप्योग करता है एडिम इस वाचा की भाहरी परत फ्रेक्चर टूटी हड़ी या काटिलेज ग्रंथी एक अंग या उत्तक जो एक विशिष्ट कारिये गरने वाले तरल पदार्ट को उत्पादन और साथ इस्तराव करता है उच्छ रक्च चाप इन पेशेंट एक मरीज जिसे अस्पदाल में भरत अंत शीरा शीरद्वारदी जाने वाली दवा या तरल पदार्ट जो इंगित करता है घातक कैंसर कोशीगाओं को उपस्तिति को इंगित करता है आउट पेशेंट एक मरीज जो पिना अस्पताल में भरती हुए देखमाल करता है रोग का निदान रोग की प्रगति और उप उप्तकों को आपस में जोडने का काम करते हैं पत्यारोपन एक शरीर से किसी यंग या उट्तक को हटाना जिसे दूसरे में प्रत्यारोपित किया जाता है वैक्सिन एक पदार्ट जो रोगी प्रति रोदक शमता ब्रदान करने के लिए एंटी बाड़ी उत्पादन को उत् अन्रशनात्मक नियमों का पालन करती है जो सभी भाषा करती है जिसमें उपसर्ग और प्रत्य और उप्योग शामिल है दवा के दाइरे की ये भार की शब्दों से आपंग इन में से कुछ परिचित हो सकते हैं ए अभाव या बीना एशन एक प्रक्रिया को दर्शाता है ड तूचन का प्रतिक लिसिस अफगटन विनाश या तूटना ऑसिस कुछ ऐसा इंगित करता है जो असामान्य है ओटोमी काटने के लिए पैती रोग या रोग प्रक्रिया प्लास्टी सर्जिकल रिपेर पाली अनेक शग्रा आम तोर पर दिखने के संबन में जूटा या भ्र शब्द आपके अनुभों के अधार पर सहज ग्यान यूगत होते हैं यदि आप एक अथिलिट व्यक्ति हैं उधारन के लिए आप शाहिद जानते हैं कि रदे व्यायां कोई भी गतिविदी हैं जो आपके रदे गतिव को पंप करती हैं काडियो दिल से संबंदित डेमेट रक्त से संबंदित मायो पेशी से संबंदित चिकिशा शंग्षिपताक्षर्ग और परियावर्नी शब्द नीचे सुचिवन की तुलना में कई और चिकिशा योग और संग्षिपताक्षर्ग हैं लेकिन जब तक आप डॉक्टर या किसी अन्यप्रकार के प्रदाताबनने कि योजना नहीं बना रहे हैं तब तक ये संगनी लाइन आपको गती का पहुंचाना चाहिए LS 99 समर्तन, BMW, Blood Work, BMI, Body Mass Index, उचाई और वजन के आधार पर शरीर में वसाओ का एक उपाई BP, Blood Pressure, CPR, Cardiopulmonary, Resuscitation, एक जीवन रक्षक तक्निक जिसे Mouth to Mouth Resuscitation भी कहा जाता है C, Read, Griva, Read, E, D, E, R, आपातकालिन विभाग्या, आपातकालिन कॉक्ष, E, K, G, Electrocardiogram, घ्रदे की निगरानी और समस्याओं का परिक्षन का एक तरीका HD, L, C, उच गनतवाले लिपोप्रोटीन कॉलेस्ट्रोल जिसे अक्सर अच्छा कॉलेस्ट्रोल कहा जाता है HR, भ्रदे गती प्रती मिनिट बीट्स के रूप में व्यक्त LDLC कम घनतव वाले लिपो प्रोटीन कॉलिस्ट्रॉल जिसे अक्सर खराब कॉलिस्ट्रॉल कहा जाता है लाम़ लीव अगेंस्ट मेडिकल एडवाईस लीव अगेंस मेडिकल एडवाइस को मोटे तोर पर इलाज करने वाली टीम की व्यक्त सला के खिलाफ अस्पताल छोड़ने पर रोगी के आगरे के रूप में परिभाशित किया जा सकता है लामा स्वास्ति देखवाल प्रदाताओं के लिए चिंता और चुनोती का विशे हैं क्योंकि इसे रुगुंता और मत्युदर्म के मामले प्रतिकुल चिकिसा परिणाम मिलते हैं लिव अगेंस्ट मेडिकल एडवाईस का मदलब है पेशेंट जो है वो बिना डॉक्टर के सहमती के होस्पिटल छोड़के जा रहा है जिसे डिसार्ज अगेंस्ट मेडिकल एडवाईस भी कहा जाता है ऐसा कारिय कर जिसे के तेंट रोगी पस्ति चिकिसा सिफारिश या इच्छा के विपरित अपना डिसार्ज लेता है ये मुद्धा आस्पताल प्रबंदन स्टाफ और रोगी के सांसा तीसरे पक्ष से भी संबंदित है जा लागू हो विशेश रूप से डॉक्टर और नर्स नेतिक विचारों और पेशरों दायतों को प्रमानित करने के बाद गुणवत्ता आश्वेशन और मुकदमे बाजी से संबंदित मुद्धों को सामना करना पड़ सकता है इसलिए पेशन का लामा लिखवा कर हम लेते हैं लामा में शामिल रोगी ततकाल और बाद में परिणामों पर विचार की बिना एक खतरनाक निर्णे ले सकता है तीसरे पक्ष आम तोड़ पर नियोक्ता या कानूनी सलागार कभी गभी निर्णे में शामिल होते हैं हाला कि उन रोग्यों के लिए जिनके पास बीमा पॉलिसीज है लामा का विकल्प लेने का निर्णे वित्य साहिता का अंथ हो सकता है जो भतता है कि लामा लेने वाले अधिगांश रोग्यों का बीमा नहीं है या वे किसी भी चिकिसा साहिता से अच्छादित नहीं है विकासिल देश ने खराब इत्ति और निम्न सामाजिक आर्थिक इस्तति को लामा के मुख्यकार्णों के रूप में शामिल किया है साथ से नो विक्सित देशों में मानो इम्यूनो डेफिशेंजी वाइरस से सम्मंदित इस्ततियों योगदान कारक है थैंक यू आपको हमारे वीडियो पसंद आये तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करें